आज अपन बात करेंगे Herbalife nutrition के दो प्रोटीन के बारे में। दोनों बहुत डिफरेंस है, एक सोया प्रोटीन है और एक वे प्रोटीन है, जो आप लोगों को आज तक शायद तक नहीं पता होगा कि दोनों प्रोटीन को यूज करने के बहुत सारे तरीके हैं। तो आज बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। तो फर्स्ट बात करते हैं कि प्रोटीन के बारे में, है ना। मैं दोनों ही यूज करता हूं, दोनों यूज करने के तरीके अलग अलग है। आप बात कर, मॉर्निंग का जो ब्रेकफास्ट है अपना, है ना, उसमें आप इसको यूज कर सकते हैं इसके formula 1 के साथ। ये तो सभी को पता है, ये नॉर्मल बेसिक है। कितना चम्मच लेना है, दो चम्मच। अब इसमें प्रोटीन कितना आ जाता है अपन को, है ना, इसमें अपन को पर सर्विंग मिल जाता है, वन स्कूप में छह ग्राम प्रोटीन मिल जाता है, ठीक है, सिंपल है, वन ग्राम में छह ग्राम प्रोटीन मिल जाता है। अब पहले तो डेफिनेशन कर लेते हैं कि प्रोटीन है क्या। प्रोटीन एक ऐसा चीज है जो आपकी मसल्स को रिपेयर करना है, आपके सेल्स को रिपेयर करता है, आपकी बॉडी में सारे टिश्यूज को रिपेयर करता है, ठीक है। अब आपको हर फिटनेस ट्रेनर या हर एक कोच आपको यही गाइड करता होगा कि आपको पूरे डे के अकॉर्डिंग आपकी प्रोटीन रिक्वायरमेंट को मेजर करना था। यही आपकी फिटनेस जर्नी का राज है, है ना। जैसे आज मैं 80 केजी का हूं तो मेरे को कितना चाहिए, अगर मैं दो ग्राम लेता हूं तो मेरे को कितना चाहिए, 160 ग्राम प्रोटीन चाहिए पर डे। अगर आप नॉर्मल पर्सन है, नॉर्मल फिटनेस लेना चाहते हैं तो आपके वेट के अकॉर्डिंग डेढ़ ग्राम। जैसे मेरे को कितना चाहिए, अगर मैं 80 केजी का हूं तो मेरे को कितना चाहिए, 80 और 40 कितना हो गया, 120 ग्राम प्रोटीन, ठीक है। अगर आप 120 ग्राम प्रोटीन पर डे लेना चाहते हैं तो सोर्सेस क्या है, मैं वेजिटेरियन हूं तो मुझे क्या क्या खाना पड़ता है, मेरे को आ, वेजिटेबल्स ज़्यादा फ्रूट लेने चाहिए, या मेरे को बीन्स से ले सकता हूं मैं, या मैं पनीर से ले सकता हूं, या सोया चंक से ले सकता हूं, और टोफू से ले सकता हूं, या मिल्क से ले सकता हूं, ये सारी चीज़ें, ठीक है। अब मेरे को कोई सप्लीमेंट चाहिए तो मैंने जैसे formula 1 को एक शेक ले लिया तो मेरे को कितने, दो चम्मच मैंने इसका प्रोटीन लिया, तो कहीं ना कहीं मेरे से 22 से 24 ग्राम प्रोटीन हो गया। मैंने शेक में डाला, मैंने आ, प्रोटीन डाला, ठीक है, और formula 1 डाला, इन सारी तरीके के 22 से 24 ग्राम प्रोटीन हो चुका है। अब मेरे को और प्रोटीन चाहिए तो मैंने क्या करा, इसको मेरी दाल के अंदर एक चम्मच यूज कर लिया, जो मैंने घर में सब्जी बनाई उसके अंदर एक चम्मच यूज कर लिया। एक चम्मच मैंने मेरी जो चपाती बनाई है, मैं जैसे खाता हूँ बाजरे की रोटी, तो मैंने बाजरे की जो रोटी के अंदर एक चम्मच इसको डाल दिया, तो छः छः ग्राम क्या इतना हो गया, बारह ग्राम प्रोटीन और मेरे को मिल गया। ये हो गया मेरे सोर्सेस, ठीक है। अब इसको आप जिसकी भी अपनी कोई भी चीज यूज करते हैं, जैसे आप अपना मिल्क ही यूज कर रहे हैं, है ना, आप घर में कुछ भी चीज बना रहे हैं उसके अंदर इसको यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये फ्लेवर प्रोटीन नहीं है, ये अनफ्लेवर है, इसमें आप इसको सोया प्रोटीन है कहीं पे भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से भी आप इसको मैनेज कर सकते हैं। सेकंड, अब ये आपको क्या करता है, ये आपको एक सोया प्रोटीन देता है जो अच्छे से फास्ट डाइजेशन है और कहीं ना कहीं आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट को पूरा करता है। इस, इसका पूरा मेजर हो गया, ये एक नॉर्मल प्रोटीन है। अब इसके कार्बोहाइड्रेट और ये सब चीजें मैं आपको और इसका फोटो नीचे लगा दूंगा वीडियो में, आप पता पड़ जाएगा आपको कि किसमें इसमें कार्बोहाइड्रेट क्या है, कैलोरीज क्या है, सब चीजें पता पड़ जाएगी। देन आता है हमारा Herbalife nutrition का rebuild, जो मैं मेरी फिटनेस जर्नी में सबसे ज्यादा अचीव कर सकता हूँ, रखता हूँ ध्यान इसका। क्यों? क्योंकि मेरे को एक वे प्रोटीन चाहिए होता है और सभी को पता है वे प्रोटीन जितना प्रोटीन कोई अच्छा नहीं है, है ना। तो सबसे अच्छी इसकी खासियत बात क्या है, बात कर लेते हैं। सबसे अच्छा इसमें आपको मिल जाता है, इसकी सर्विंग साइज जो है 50 ग्राम की है और इसमें आपको प्रोटीन के साथ साथ केसीन प्रोटीन जो अपन को रात को चाहिए होता है सबसे अच्छा बॉडी रिकवरी के लिए, वो सबसे ज्यादा अच्छा है इसमें, ठीक है। और इसके एक सर्विंग के अंदर आपको मिल जाता है 24 ग्राम प्रोटीन मिल जाता है। कितना? 24 ग्राम प्रोटीन मिल जाता है। और कहीं ना कहीं मैं इस, इसकी सबसे अच्छी एक खासियत और है, ये आपको कैसे मिलता है, अपन थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं आपको खोल देता हूँ इसको, ठीक है। और मेरे को ये दूसरे प्रोटीन से अच्छा क्यों लगता है, मैं इसका राज बताता हूँ आपको, ठीक है। देखेंगे आप इसका राज क्या है कि ये पाउच में आता है। पाउच में आने की खासियत क्या है इसकी, अब कितनी बार क्या होता है, अपन कोई डब्बा खोलते हैं तो आधे उसमें या तो हवा लग जाती है या कहीं ना कहीं उसमें जल्दी समय तक चल नहीं पाता है, है ना। आपको लगता है कि यार मेरा प्रोटीन वेस्ट हो गया। तो इसकी सबसे अच्छी साइज क्या है, आपने इसको एक पैकेट को लिया, आपने इसको खोला और डायरेक्ट वर्कआउट के बाद या आपकी एक अच्छी सुबह मॉर्निंग, मॉर्निंग वॉक कर रहे हैं आप, या आप फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हैं, या ग्राउंड कर रहे हैं, या जैसा आप योगा कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं एक्स वाई जेड, तो आपकी उसके बाद आपने इस प्रोटीन को यूज कर लिया तो आपको डायरेक्ट 24 ग्राम प्रोटीन मिल गया। कैलोरीज कितनी मिल जाएगी आपको, कहीं ना कहीं 175 ग्राम तक इसमें एनर्जी कैलोरीज मिल जाएगी आपको। कहीं ना कहीं बहुत अच्छी सारी चीजें इसके अंदर। और मैं बताऊंगा इसमें विटामिन है, सोडियम है, कार्बोहाइड्रेट है, इसका भी मैं आपको फोटो यहां पर स्क्रीन पर लगा दूंगा, आप इसको इसकी डिटेल्स देख सकते हैं। इस तरीके से आपको इस प्रोटीन को पूरा कर सकते हैं। और इन दोनों प्रोटीन का मेजर क्या है, चेंज क्या है दोनों में, वो प्रोटीन सोया प्रोटीन आप इस, इस वाले को किसी भी चीज में यूज करके आप अपना प्रोटीन रिक्वायरमेंट को पूरा कर सकते हैं। और अगर आप फिटनेस जर्नी में हैं और आप कुछ अच्छा प्रोटीन एक लेना चाहते हैं जो वे प्रोटीन है और एक अच्छी ब्रांड का लेना चाहते हैं, तो आपके लिए Herbalife nutrition का rebuild 24 ये बहुत बेस्ट है दोनों में, और दोनों में यही डिफरेंस है। अगर इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं, मैंने आपको मेरा WhatsApp का लिंक नीचे दिया हुआ है। मेरा नाम MANISH SINGH CHOUHAN है, बाय बैकग्राउंड एक मैं फिटनेस ट्रेनर हूं और Herbalife nutrition में मैं अच्छे से क्या प्रोटीन को यूज करना है, क्या डाइट यूज करनी है, इन सब चीज के बारे में गाइड करता हूं। मेरा Instagram का लिंक भी मैंने नीचे दिया है जिससे आपको और इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। मेरे चैनल को आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, और ये वीडियो अच्छी लगी तो एक कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.